हाय एवरीवन, अगर आपके बाल काफ़ी समय से झड़ रहे हैं तो आपने minoxidil के बारे में ज़रूर सुना होगा। Minoxidil एक बहुत पॉपुलर हेयर सीरम है जो बाल झड़ना रोकने के लिए, बाल उगाने के लिए, बालों की डेंसिटी के लिए बहुत पॉपुलर है। लेकिन काफ़ी बार लोग minoxidil के साइड इफ़ेक्ट्स की वजह से minoxidil इस्तेमाल नहीं करना चाहते और काफ़ी बार लोग पूछते हैं कि क्या कोई ऐसा हेयर सीरम है जो बालों के लिए अच्छा हो, डेंसिटी बढ़ाने के लिए अच्छा हो, लेकिन non minoxidil हो, क्योंकि वो minoxidil लगाना नहीं चाहते। तो ये वीडियो आप सबके लिए है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत सारे ऐसे मॉलिक्यूल्स, ऐसे हेयर serums जो minoxidil जिनमें नहीं है, लेकिन वो बालों की डेंसिटी बढ़ाने के लिए और बालों का झड़ना रोकने के लिए बहुत अच्छे हैं। तो क्या हैं ये हेयर सीरम, मैं आपको इस वीडियो में ये सारे मॉलिक्यूल्स के बारे में बताऊंगी, कैसे ये minoxidil से अलग हैं वो बताऊंगी, और कैसे ये एक दूसरे से अलग हैं, क्या इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, किस तरह से ये बालों पे आ, काम करते हैं और बालों की डेंसिटी को बढ़ाते हैं, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि ये जो हेयर serums हैं ये क्या है। अगर ये minoxidil नहीं है तो ये क्या है। ये peptides हैं। ये अधिकतर जितने भी hair serums हैं ये प्रोटीन्स हैं, अमाइनो एसिड से बने हैं। और ये जो hair serums हैं ये मैन्युफैक्चर किए जाते हैं लेबोरेटरीज़ में, ये कोई बने बनाए सीरम नहीं हैं। तो ये लैब के अंदर मैन्युफैक्चर किए जाते हैं और उसमें अलग-अलग चीज़ें डाली जाती हैं, अलग-अलग इंग्रेडिएंट्स डाले जाते हैं जिनसे कि ये हेयर सीरम बनता है। तो ये एक तरीके से अपने आप में, ये हर मॉलिक्यूल अपने आप में एक hair growth सिस्टम है। तो ये आपके बालों में लगाने से डेंसिटी बढ़ेगी और हेयर फॉल रुकेगा। तो ये प्रोटीन्स हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, ये जो मैन्युफैक्चरर्स हैं ये क्लेम करते हैं कि काफ़ी हद तक ये जो जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं ये बोटानिकल एक्सट्रैक्ट्स हैं, जिसका मतलब है कि ये पेड़ से, पौधों से बने हैं और इनमें केमिकल्स इतने ज़्यादा नहीं हैं। तो ये भी एक इनके बारे में अच्छी बात है। तो अब हम डिटेल में एक एक मॉलिक्यूल को देखते हैं। सबसे पहले जो काफ़ी पॉपुलर है काफ़ी समय से वो है Procapil. तो Procapil क्या है, किस तरह से काम करता है? जैसा कि मैंने आपको बताया कि Procapil या जितने भी ये सारे मॉलिक्यूल्स हैं ये मैन्युफैक्चर करे जाते हैं, तो इनमें अलग-अलग चीज़ें डाली जाती हैं। तो Procapil के क्या इंग्रेडिएंट्स हैं वो हम अब देखते हैं। तो Procapil के अंदर बायोटिनाइल जी एच के होता है, इसके अंदर एपिजेनिन होता है और इसके अंदर ओलिनोलिक एसिड होता है। ये तीनों कैसे काम करते हैं, कैसे फ़ायदा करते हैं वो देखते हैं। तो बायोटिनाइल जी एच के का काम है कि ये बालों की जड़ों को मजबूत करेगा। और जो एपिजेनिन है इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। एपिजेनिन आपके बालों की जड़ में ब्लड सप्लाई बढ़ाता है। तो अगर वो ब्लड सप्लाई बढ़ा रहा है तो इसका मतलब ये है कि बालों को न्यूट्रिशन ज़्यादा मिलेगा। जब बालों को न्यूट्रिशन मिलेगा बाल हेल्दी होंगे, बाल मजबूत होंगे और बाल झड़ेंगे नहीं और बाल अच्छे से ग्रो करेंगे। तो ये एपिजेनिन का काम है। तीसरी चीज़ जो Procapil के अंदर होती है वो है ओलिनोलिक एसिड। तो ओलिनोलिक एसिड कैसे काम करता है वो हम देखते हैं। देखिए, अगर आपने मेरी फिनास्ट्राइड की वीडियो देखी होगी तो फिनास्ट्राइड की वीडियो का लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर करेंगे। उस वीडियो में मैंने बताया था कि मेल्स के बाल क्यों झड़ते हैं, जो आगे से गंजापन होता है, बाल हल्के होते हैं, हेयर लाइन पीछे जाती है, वो सब क्यों होता है। तो उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि टेस्टोस्टेरोन जो कि मेल हार्मोन है वो एक एंजाइम फाइव अल्फा रिडक्टेज की मदद से डीएचटी में कन्वर्ट होता है, यानी कि डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन। ये डीएचटी बालों पे चिपक के बालों को ख़राब करता है। तो ओलिनोलिक एसिड का ये काम है, ये ओलिव के प्लांट से, उसके पत्तों से बनाया जाता है। वो उसका ये रोल है कि वो डीएचटी को बालों पे चिपकने से रोकता है और जिसकी वजह से हम ये कह सकते हैं कि Procapil का कुछ रोल मेल पैटर्न बॉल्डनेस में भी है, यानी जो हार्मोनल हेयर फॉल है उसमें भी है। ऐसा Procapil के मैन्युफैक्चरर्स हमें बताते हैं कि जो मैन्युफैक्चरर्स क्लेम करते हैं कि Procapil का कुछ रोल डीएचटी को ब्लॉक करने में भी है। तो एक बार आपको ये बता दूं कि minoxidil के बारे में तो हमने काफ़ी बार चर्चा की है, इस पर मैंने सेपरेट वीडियो भी बनाई है जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर करेंगे। लेकिन minoxidil एक एज ओल्ड मॉलिक्यूल है, उस पर काफ़ी रिसर्च हो चुकी है। ये जो मॉलिक्यूल्स मैं आपको आज बताने वाली हूँ इनका अच्छा रोल है, ये इन इन ये बाल झड़ना रोकेंगे, घनापन बढ़ाएंगे, पर क्या ये minoxidil की टक्कर के हैं, क्या ये उतने अच्छे हैं, क्या उनका सच में उतना अच्छा रोल है बालों में, ये सब बहुत ज़्यादा रिसर्च इन पे नहीं हुई है क्योंकि ये लेटेस्ट मॉलिक्यूल्स हैं। और जो भी मैं वीडियो में बताने वाली हूँ वो सब वो है जो कि या तो मैन्युफैक्चरर्स क्लेम करते हैं या मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस अपने पेशेंट्स को लेके है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो अब हम अगले मॉलिक्यूल के बारे में बात करते हैं, ये है Capixyl. Capixyl क्या है? Capixyl है एसिटाइल टेट्रापेप्टाइड थ्री। तो ये क्या होता है? एसिटाइल टेट्रापेप्टाइड थ्री एक पेप्टाइड है, यानी कि प्रोटीन है, अमाइनो एसिड है जो बालों को मजबूत करेगा। ये कैसे काम करता है वो मैं बताती हूँ। ये एक पेप्टाइड सीरम है Capixyl. ये बालों की जड़ों को मजबूत करेगा, आपके जड़ों को स्ट्रेंथन करेगा, जिसकी वजह से हेयर फॉल कम होगा और hair growth बढ़ेगी। साथ ही इसका एक बहुत अलग फंक्शन है, वो ये कि ये इन्फ्लेमेशन को कम करता है। ऑलमोस्ट हर तरह के हेयर फॉल में, चाहे कोई भी कारण हो हेयर फॉल का, कुछ ना कुछ इन्फ्लेमेशन हमारे hair follicles में होती है और जिसको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। तो ये Capixyl का एक ख़ास फंक्शन है वो ये कि ये इन्फ्लेमेशन को कम करता है और उस तरीके से ये आपके बालों को मजबूत करेगा और हेयर फॉल को कंट्रोल करेगा।
पर यहाँ एक बात बता दूं कि Procapil और ऐसे एक दो मॉलिक्यूल्स और हैं जो आप अलग से भी हेयर सीरम में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन Capixyl जैसे कुछ मॉलिक्यूल हैं जो उतने स्ट्रॉन्ग नहीं हैं, इसलिए ये ज़रूरी है कि Capixyl को Procapil के साथ या ऐसे किसी और स्ट्रॉन्ग मॉलिक्यूल के साथ ही इस्तेमाल किया जाए। तीसरा एक इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल, ये मॉलिक्यूल बहुत पॉपुलर होता जा रहा है, बहुत रीसेंट मॉलिक्यूल है, बहुत लेटेस्ट मॉलिक्यूल और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मैंने अपने पेशेंट्स में देखे हैं, ये है Redensyl। तो अब Redensyl क्या है? Redensyl में अलग अलग इंग्रेडिएंट्स हैं, जैसा कि मैंने बताया कि ये सब hair growth सिस्टम्स हैं अपने आप में और ये मैन्युफैक्चर करे जाते हैं लेबोरेटरीज़ में, ये कोई बनी बनाई चीज़ नहीं है। तो इनमें क्या चीज़ें डली हुई हैं Redensyl में, वो अब हम देखते हैं। Redensyl में ये चार मेन इंग्रेडिएंट्स हैं। सबसे पहला इसके अंदर DHQG, दूसरा इसमें है ECGC2 और तीसरा इसमें ग्लाइसिन और फोर्थ इसके अंदर है जिंक। तो ये चार चीज़ें क्या हैं, ये कैसे असर करती हैं, कैसे इनका मैकेनिज़्म बाकी पिछले सारे मॉलिक्यूल से अलग है, तो कैसे ये हट के है, वो अब हम देखते हैं। जो DHQG है वो इस तरह से एक्ट करता है कि देखिए, सबसे पहले अगर आपने मेरी हेयर फॉल की पिछली वीडियोस देखी होंगी तो मैंने उसमें समझाया था कि जो हमारा हेयर फॉलिकल होता है उसमें कुछ बल्ज के स्टेम सेल्स होते हैं, जो आप फोटो में अभी देख रहे होंगे कि ये बल्ज स्टेम सेल्स हैं, और कुछ डर्मल पैपिला के स्टेम सेल्स हैं जो जड़ में होते हैं। ये दोनों स्टेम सेल्स बहुत ज़रूरी हैं बालों की ग्रोथ के लिए, hair growth एक्टिवेशन के लिए, हेयर फॉल रोकने के लिए। ये दोनों स्टेम सेल्स बहुत ज़रूरी हैं। तो अब DHQG क्या करता है कि वो बल्ज के स्टेम सेल्स पे काम करता है, उनको प्रोलिफरेट करता है और वहाँ से hair growth बढ़ाता है। दूसरा इंग्रेडिएंट क्या है इसके अंदर, ECGC2। ECGC2 क्या करता है? ECGC2 dermal papilla के जो स्टेम सेल्स हैं उन पे काम करता है और वहाँ से उनको प्रोलिफरेट करके hair growth को बढ़ाता है। ECGC2 वैसे ग्रीन टी से बना होता है तो इसके एंटीऑक्सीडेंट इफेक्ट्स भी हैं, बट वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है बालों के लिए जितना कि ये बात कि ये डर्मल पैपिला जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है हेयर फॉलिकल का, जहाँ से असली hair growth डिटर्मिन होती है, तो उस पर ये काम करता है और hair growth को बढ़ाता है। अब इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि Redensyl के अंदर जिंक होता है, तो जिंक का क्या फ़ायदा है? जिंक बालों में सिस्टीन नाम के अमाइनो एसिड को बढ़ाता है, जो कि सिस्टीन बालों का एक तरह से कहेंगे कि बिल्डिंग ब्लॉक है, तो वो बहुत ज़रूरी है, तो जिंक का ये रोल है। और मैंने आपको बताया कि Redensyl के अंदर ग्लाइसिन होता है, तो ग्लाइसिन क्या करता है, ये हेयर फाइबर की फॉर्मेशन में हेल्प करता है। तो इस तरीके से Redensyl हेयर सिस्टम Procapil और Capixyl से अलग है, बाकी सबसे अलग है और ये hair growth में फ़ायदा करता है। मैंने आपको एक बार अपनी एक हेयर फॉल की वीडियो में ये भी समझाया था कि बाल तीन स्टेजेस में ग्रो करते हैं। बाल की तीन स्टेजेस होती हैं, एनाजन, कैटाजन और टीलोजन। एनाजन स्टेज वो होती है जिसमें बाल उगता है, ग्रो करता है, लंबा होता है, घना होता है। कैटाजन एक रेस्टिंग फेज़ होता है और टीलोजन एक शेडिंग फेज़ होता है बाल का। हर बाल को इन तीन फेजेस से गुजरना है। जब बाल टीलोजन फेज़ में होगा तो वो झड़ेगा। और Redensyl क्या करता है, बालों को टीलोजन फेज़ से हटाकर एनाजन फेज़ में लाता है, यानी कि झड़ना रोक के ग्रोथ में हेल्प करता है। तो ये तो हो गए ये तीन इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल्स। अब फोर्थ मॉलिक्यूल हम देखते हैं, फोर्थ क्या है, ये है Keravis. तो Keravis क्या है, ये कैसे इन सब से अलग है, ये किन लोगों को फ़ायदा पहुंचा सकता है, वो मैं आपको बताती हूँ। Keravis एक हाइड्रोलाइज्ड वेजिटेबल प्रोटीन है। Keravis अगर आपके हेयर सीरम में है तो उससे ये आपके हेयर शाफ्ट में पेनिट्रेट करेगा और आपके बालों की ड्राइनेस और फ्रिजीनेस को कम करेगा, बालों को जो अगर बाल ब्रिटल हैं तो उनको ठीक करेगा, जो आपका क्यूटिकल अगर डैमेज्ड है तो उसको ठीक करेगा। जिसका मतलब है कि Keravis आपके हेयर सीरम में होना ज़रूरी है। अगर आपके बाल ब्रिटल हैं, डैमेज्ड हैं, ड्राई हैं, फ्रिजी हैं, केमिकली ट्रीटेड हैं, अगर आपके बाल में आपने बहुत कलरिंग करवाई है, आपने स्ट्रेटनिंग, स्मूथनिंग, केराटिन ये सब ट्रीटमेंट कराए हैं, आपके बाल डैमेज्ड हैं, तो आपके हेयर सीरम में Keravis होने से आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया या सब्सक्राइब नहीं किया यूट्यूब चैनल पे, तो जल्दी से वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। अब मैं आपको बताती हूँ अपने फिफ्थ हेयर मॉलिक्यूल के बारे में। ये क्या है, ये है Anagain. अब Anagain कैसे अलग है इन चारों मॉलिक्यूल से, वो हम देखते हैं। तो Anagain बना है ऑर्गेनिक पी स्प्राउट से, यानी कि मटर से बना है, तो ये प्रोटीन है। और Anagain किस तरह से काम करता है, जो मैंने आपको बताया था कि डर्मल पैपिले के स्टेम सेल्स होते हैं, वहाँ पर Anagain काम करता है, वहाँ से hair growth को पुश करता है, बाल को टीलोजन से एनाजन फेज में लेकर आता है और इस तरह से Anagain बहुत ज़रूरी है बालों के लिए। तो ये तो हमने पांच इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल्स की बात की जो इम्पॉर्टेंट हेयर सिस्टम्स, जो अगर आप इनके हेयर serums इस्तेमाल करेंगे तो आपको अपने बालों में फ़ायदा रहेगा। जो लोग minoxidil नहीं लगाना चाहते उनके लिए है, जो लोग कुछ बोटानिकल लगाना चाहते हैं उनके लिए है। अब मैं आपको बताऊंगी कि minoxidil और इन हेयर serums में क्या फ़र्क है। देखिए, ऐसा नहीं है कि minoxidil ज़्यादा अच्छा है या ये हेयर सीरम ज़्यादा अच्छे हैं, दोनों के अपने फ़ायदे और नुकसान हैं। तो अब minoxidil कैसे अलग है इनसे वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए, minoxidil की अच्छी बात ये है कि ये बहुत पुराना मॉलिक्यूल है, इस पर बहुत ज़्यादा रिसर्चेज हो चुकी हैं। ये एक प्रूवन मॉलिक्यूल है हेयर फॉल के लिए, ख़ास तौर पे एंड्रोजेनेटिक एलोपेशिया के लिए, हार्मोनल हेयर फॉल के लिए, मेल या फीमेल पैटर्न बॉल्डनेस के लिए minoxidil बहुत पुराना, बहुत अच्छा मॉलिक्यूल है। Minoxidil FDA अप्रूव्ड है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बात है। दो परसेंट minoxidil फीमेल्स के लिए और फाइव परसेंट minoxidil मेल्स के लिए FDA अप्रूव्ड है। और इसके अलावा minoxidil उन तरह की हेयर फॉल में भी काम करता है जैसे एलोपेशिया एरियाटा, जिसमें कि ऑटो इम्यून हेयर फॉल है, यानी कि आपकी बॉडीज़ ही, आपकी बॉडी के अंदर ही एंटीबॉडीज़ बन रही हैं आपके बालों के अगेंस्ट, उन पर भी ये एलोपेशिया एरियाटा जैसी बीमारी पर भी minoxidil काम करेगा। और minoxidil अपने आप में मोनोथेरेपी की तरह भी दिया जा सकता है, जिसका मतलब है कि आप कोई और सीरम ना भी लगाएं, सिर्फ minoxidil लगाएं तो भी आपको रिजल्ट दिखेगा। तो ये तो हुए minoxidil के फ़ायदे। अब कैसे ये सीरम अलग हैं minoxidil से, वो मैं बताती हूँ। तो सबसे पहली बात, जैसे मैंने बताई कि ये बोटानिकल एक्सट्रैक्ट्स हैं, ये प्रोटीन्स हैं, ये एक अच्छी बात है। दूसरी चीज़ ये कि काफ़ी लोगों को minoxidil लगाने से dryness, irritation, allergies, redness, inflammation, flaking बालों में हो जाती है। वो सब आपको इन हेयर सीरम से उतना नहीं देखने मिलेगा। तो जिन लोगों को minoxidil से एलर्जी है, हालांकि आपके लिए अब फोम बेस्ड minoxidil अवेलेबल है, तो जिससे कि उतनी एलर्जी, उतनी ड्राइनेस, इरिटेशन नहीं होती, पर फिर भी आप ये हेयर serums लगा के देख सकते हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट बात यह कि काफ़ी बार ख़ास तौर पे फीमेल्स ये कंप्लेन करती हैं कि minoxidil लगाने से चेहरे पे ग्रोथ बढ़ गई है। तो अगर ऐसा कुछ हो रहा है, क्योंकि minoxidil जहाँ अगर ट्रिकल कर रहा है तो वहाँ पर भी बाल बढ़ सकते हैं, तो ये प्रॉब्लम आपको इन हेयर सीरम से नहीं आएगी कि जैसे minoxidil पे लोग कहते हैं कि चेहरे पे बाल बढ़ गए या फोरहेड पे hair growth बढ़ गई, तो वो प्रॉब्लम आपको इन हेयर सीरम से नहीं मिलेगी। और एक और इम्पॉर्टेंट बात कि minoxidil से कुछ लोग हेडेक का भी कंप्लेन करते हैं, तो वो भी आपको इन हेयर सीरम में देखने को नहीं मिलेगा।
I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी। स्किन और हेयर से रिलेटेड और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है दादू स्किन क्लिनिक।